अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Chicken Corn Soup. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही दिए bell icon को ज़रूर प्रेस करें। Ingredients आपके स्क्रीन पर हैं। सबसे पहले एक पैन में लेंगे 2 लीटर पानी। अब हम इसमें ऐड करेंगे 700 ग्राम्स चिकन, 15 से 16 अदद काली मिर्चें ऐड करेंगे, 5 अदद Garlic Cloves ऐड करेंगे, 2 अदद छोटे टुकड़े अदरक के ऐड करेंगे। अब हम इसको तेज़ आंच पे बॉईल होने रख देंगे। आप देखेंगे कि जैसे ही ये बॉईल होना शुरू होगा तो ऊपर थोड़ा-थोड़ा झाग से आने लगेंगे। आप उस झाग को अलग कर लें। अब हम इसमें ऐड करेंगे हस्ब ज़ायका नमक। मैंने यहाँ 1 Tablespoon ऐड किया है। अब आप देख सकते हैं कि इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। आप इसका ढकना ढाँक कर 45 मिनट्स तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको पकाएं। अब आप देख सकते हैं कि 45 मिनट्स हो चुके हैं। मैंने इसका फ्लेम ऑफ कर दिया है। चिकन की यखनी तैयार हो चुकी है। अब आप इसको स्टेन कर लें, यानी चिकन, लहसुन, अदरक और काली मिर्चों को बाहर निकाल लें। चिकन ठंडी हो जाए उसके बाद आप इसको हाथों की मदद से श्रेड कर लें। आप देख सकते हैं कि चिकन श्रेड हो चुकी है। अब हम यखनी के अंदर ऐड करेंगे एक अदद Chicken Cube. अगर आप Chicken Cube नहीं ऐड करना चाहते तो आप Ajino Moto भी ऐड कर सकते हैं, 1 teaspoon. जब यखनी पूरी तरीके से गर्म हो यानी बॉइलिंग पोजीशन में, आप उसके अंदर श्रेडेड चिकन ऐड करें। साथ ही इसके अंदर 1 कप Corn ऐड करें। मैंने यहाँ Corn का टिन इस्तेमाल किया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। अब हम इसमें ऐड करेंगे Corn Flour. मैंने यहाँ 4 Tablespoon Corn Flour लिया है और क्वार्टर कप पानी ऐड किया है। Corn Flour को बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। आप देख सकते हैं कि Corn Flour अच्छी तरह से पानी में मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके Corn Flour ऐड करेंगे। एक हाथ से Corn Flour ऐड करें और दूसरे हाथ से चमचा चलाते रहें। अगर आप चमचा नहीं चलाएंगे तो उसके अंदर लम्स बनना शुरू हो जाएंगे। Corn Flour की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से देखें, आपको जितनी कंसिस्टेंसी रखनी है उसी हिसाब से डालें। मैंने यहाँ 4 Tablespoon ऐड किए हैं। आप अपने हिसाब से जितनी कंसिस्टेंसी रखने हो उसी के मुताबिक डालें। अब हम लेंगे एक अदद अंडा और उसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अंडा भी बिल्कुल इसी तरह ऐड करना है, यानी एक हाथ से आप पोर करें और दूसरे हाथ से चमचा चलाते रहें। अगर आप अंडा ऐड करते हुए चमचा नहीं चलाएंगे तो इसके बड़े-बड़े टुकड़े बन जाएंगे। थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें और चमचा चलाना मस्ट है।
इस पॉइंट पे आप इसका नमक ज़रूर चेक करें। अब इसको तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाएं ताकि कॉर्नफ्लावर का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और हो गया आपका मज़ेदार सा Chicken Corn Soup तैयार। इसको सोया सॉस, चिली सॉस और विनेगर के साथ गरम-गरम सर्व करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।